आइए हम परिमेय संख्याओं के क्रम विनिमेयता के बारे में जानते हैं। क्रम विनिमेयता को अंग्रेजी में Commutative Property भी कहते हैं। इसका मतलब ये होता है कि कोई भी परिमेय संख्याएँ या को, को किसी भी दो या दो से अधिक कोई भी परिमेय संख्याएँ को क्रम में, किसी भी क्रम में रख के अगर आप योग, गुणन, अंतर या भाग की क्रिया करते हैं तो अगर किसी भी क्रिया में उसके क्रम का कोई रखने का कोई मायने नहीं रहता तो उसे क्रम विनिमेयता कहते हैं। इसका मतलब है कि अगर आप मान लीजिए आपके पास परिमेय संख्या है पी बटा क्यू और एक और परिमेय संख्या है आर बटे एस, अगर इन दोनों के बीच में आप योग की क्रिया कर रहे हैं, यहाँ कहने का मतलब है आप पी बाई क्यू को आर बाई एस से जोड़ रहे हैं, तो अगर इसका जो भी उत्तर आएगा वो आर बटे एस और जोड़ पी बटा क्यू के बराबर होगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हम पी बाई पी बटा क्यू और आर बटे एस का क्रम हमने उल्टा कर दिया है, इसको इधर कर दिया और आर बटे एस को बाएँ की ओर कर दिया और पी बटे क्यू को दाहिने दाहिने की ओर कर दिया। तो परिमेय संख्या योग के आधार पे क्रम विनिमय होती है। ये कैसे होती है, आइए एक उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए आपके दो परिमेय संख्या हैं, एक मिनट, दो परिमेय संख्या हैं आपके पाँच बटे चार और एक बटे तीन। तो हम इसको जोड़ेंगे, इसको जोड़ करके हम देखेंगे कि इसका उत्तर क्या आता है। तो पाँच बटे चार और एक बटे तीन, इसमें चार और तीन का लघुत्तम समापवर्तक होगा बारह, तो ऊपर हो जाएंगे आपके पंद्रह और इस तरफ हो जाएंगे चार, तो आपको उत्तर आ रहे हैं उन्नीस बटे बारह। अब यही हम एक बार और जोड़ेंगे जिसमें दोनों परिमेय संख्याओं का क्रम में अदला बदली कर देंगे। इसका मतलब है एक बटे तीन प्लस पाँच बटे चार। तो यहाँ पे हम देखते हैं इनका भी लघुत्तम समापवर्तक तीन और चार का बारह आएगा और इधर आपके चार आएंगे और इधर दाहिनी ओर पंद्रह, तो इसका भी उत्तर उन्नीस बटे बारह आ रहा है। तो आप यहाँ पे अब देख रहे हैं ये उन्नीस बटे बारह और ये उन्नीस बटे बारह दोनों समान हैं। तो इससे ये सिद्ध होता है कि परिमेय संख्याएँ, दो या दो से अधिक परिमेय संख्याएँ अगर आप लेंगे और उसके भी, उनके बीच में आप अगर योग की क्रिया करेंगे तो वो क्रम विनिमय होता है। क्रम विनिमय का मैंने पहले भी मतलब बताया कि किसी भी क्रम में आप रख करके अगर आप योग की क्रिया करेंगे तो जो आपका उत्तर होगा वो समान ही आएगा। अब चलिए हम गुणन के बारे में देखते हैं। मान लीजिए आपके दो परिमेय संख्या हैं, पी पी बटा क्यू गुने आर बटे एस। तो परिमेय संख्याएँ गुणन के आधार पे भी क्रम विनिमय होता है। इसका कहने का मतलब है पी बटा क्यू गुने आर बटे एस इसको बराबर होता है आर बटे एस गुने पी बटे क्यू के। इसको आप कोई भी दो परिमेय संख्याओं के लेकर के आप खुद ही जांच सकते हैं। अब आइए आगे देखते हैं अंतर के आधार पर परिमेय संख्याएँ क्रम विनिमय होता है या नहीं। परिमेय संख्याएँ अंतर के आधार पर क्रम विनिमय नहीं होता। कैसे? अगर P बटा Q minus are बटे एस बराबर नहीं होता है आर बटे एस माइनस पी बटे क्यू के। इस क्रिया में जो हम अंतर की क्रिया है, इसमें परिमेय संख्याएँ क्रम विनिमय नहीं होती हैं। आइए इसको हम एक उदाहरण लेते हैं और उससे हम जांच लेते हैं। मान लीजिए मैं पहले वाले ही दो परिमेय संख्या ले रहा हूँ, पाँच बटे चार अंतर एक बटे तीन का। तो इसको हम अब अंतर निकालेंगे तो इसके भी आपके लघुत्तम समापवर्तक बारह हो जाएंगे नीचे और ऊपर आपके पंद्रह ऋण चार, आपके उत्तर आए ग्यारह बटे बारह। अगर आप नौ, अगर आप इसको उल्टा रखते हैं, एक बटे तीन अंतर पाँच बटे चार, अब इसका उत्तर हम देखते हैं।
इसका भी लघुत्तम समापवर्तक बारह होगा, यहाँ पे चार आ जाएँगे, ऋण पंद्रह। तो इसका उत्तर आएगा माइनस ग्यारह बटे बारह। तो आप देख रहे हैं ये वाली जो उत्तर है ग्यारह बटे बारह और ये वाली जो उत्तर है दाहिनी साइड में मैंने किया, वो दोनों समान नहीं हैं। तो इसका मतलब है परिमेय संख्या अंतर के आधार पे क्रम विनिमय नहीं होता है और योग के आधार पे होता है और गुणन के आधार पे ये क्रम विनिमय होता है। अब चलिए हम भाग के आधार पे देखते हैं। परिमेय संख्या भाग के आधार पे भी क्रम विनिमय नहीं होता है। इसके कहने का मतलब है P बटे Q भागा R बटे S वो बराबर नहीं होगा R बटे S भागा P बटे Q का। तो जहाँ बराबर नहीं होगा वो क्रम विनिमय नहीं होता है। तो इसको भी हम जांच सकते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप इसको कोई भी ये दो जो दिए हुए हैं पाँच बटे चार और एक बटे तीन का उदाहरण, उसको लेकर के आप इसको खुद ही जांच लें और देखें कि ये क्रम विनिमय होता है या नहीं। ये सारी जितनी भी गुणधर्म हैं परिमेय संख्याओं के, ये हमें आगे काफ़ी काम आएंगे और काफ़ी सवालों के हल करने में हमें सहायता मिलेगी। तो आप इसको ध्यान से पढ़ें और पढ़ने के साथ-साथ आप समझने का भी कोशिश करें।